नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इनकम टैक्स विभाग के अंदर अगर आप दसवीं पास हो तो आपके पास सुनहरा मौका है Sarkari Naukri इनकम टैक्स विभाग में ज्वाइन करने का। दोस्तों, इसमें आपका कोई एग्जाम नहीं लगेगा, आपका ओनली स्किल और इंटरव्यू के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। बिल्कुल सीधी भर्ती है। अगर आप दसवीं पास हैं तो आपकी उम्र अगर 18 से 40 ईयर है तो आप अप्लाई कर पाएंगे। अप्लाई करने का कोई पैसा नहीं लगेगा। बिल्कुल इस वीडियो के अंदर संपूर्ण डिटेल किस तरीके से आपको अप्लाई करना है, क्या भरना है, क्या नहीं भरना, किस एड्रेस पर आपको भेजना है, संपूर्ण जानकारी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा जरूर देखना। आइए हम चलते हैं इसकी Official Website पर। नमस्कार मित्रों, हम पहुंच गए हैं नौकरी खबर डॉट की Official Website पर। यहां पर हम इनकम टैक्स भर्ती की फुल डिटेल जानेंगे। यहाँ से आप देख सकते हो पोस्ट नेम, ठीक है, इनकम टैक्स भर्ती 2022। अप्लाई आपको ऑफलाइन माध्यम से करना है, किस एड्रेस पर करना है और कैसे करना है वो मैं आपको सब कुछ आगे बता दूंगा। दोस्तों, ये कुछ शॉर्ट इन्फॉर्मेशन है, इसको आप रीड कर लीजिएगा। आगे वैकेंसी डिटेल्स की बात करेंगे तो देखो वैकेंसी आपको इसमें वोरियस पोस्ट मिलने वाली है। तीन कैटेगरीज में आपको इसमें पोस्ट मिलने वाली है। इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की पोस्ट मिलने वाली है, टैक्स असिस्टेंट की और मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी कि एमटीएस की आपको पोस्ट मिलने वाली है। दोस्तों, इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो देखो आपकी स्टार्टिंग डेट है 19 मार्च, तो 19 मार्च को आपके फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं और लास्ट डेट है इसकी 18 अप्रैल। तो 18 अप्रैल से पहले पहले आपको ऑफलाइन माध्यम से इसका फॉर्म अप्लाई करना होगा अगर आप इंटरेस्टेड हो तो। दोस्तों, कैसे करना है वो मैं आपको आगे बता दूंगा। एज लिमिट की बात करें तो देखो एज लिमिट यहाँ पर आपको मिनिमम एज आपकी 18 ईयर्स हो जानी चाहिए और मैक्सिमम एज 30 ईयर आपको होनी चाहिए। दोस्तों, एज में जो रिले छूट है वो हम S C S T O B C वो हम फुल Notification में कितनी छूट होगी वो मैं आपको आगे फुल Notification में बताऊंगा। दोस्तों, एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो यहाँ पर देखिए आप, एप्लीकेशन फ़ीस आपको जनरल ओबीसी के लिए बिल्कुल फ्री है, S C S T P H और आल कैटेगरीज के लिए बिल्कुल फ्री है। तो फॉर्म अप्लाई की आपको कोई फीस नहीं लगने वाली है दोस्तों, ठीक है। आगे बात हम फुल Notification में इसकी कर लेंगे। अगर दोस्तों आप इन फाइव जॉब में इंटरेस्टेड हो, ये देखिए टॉप फाइव गवर्नमेंट जॉब्स है आज की टुडे की, तो अगर आप इसमें किसमें भी इंटरेस्टेड हो तो यहाँ से आप इसको चेकआउट कर सकते हो, इस पर इम्प्लीमेंट करके। दोस्तों आगे बात करेंगे, इस लिंक की डिस्क्रिप्शन में मैं आपको इसका लिंक दे दूंगा। दोस्तों, vacancy detail for income tax भर्ती 2022 अप्लाई ऑफलाइन माध्यम से। तो यहाँ पर देखो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में ये भर्ती है वैकेंसी। अगर आप वैकेंसी बात करूं तो आप कहाँ से, अगर आप राजस्थान से हो या फिर आसाम, बिहार, गुजरात, किसी भी स्टेट से आप हो, ऑल ओवर इंडिया के लिए जॉब है, आप किसी भी राज्य से अप्लाई कर सकते हो दोस्तों। पूरे और पूरे इंडिया के अंदर यहाँ पर जॉब आपको दी गई है दोस्तों। अगर आप इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ज्वाइन करना चाहते हो तो तुरंत अप्लाई कर दीजिए, ये आपके पास में सुनहरा मौका है मेरे भाइयों। आगे सैलरी की बात करेंगे तो, तो मल्टीटास्क के अंदर सैलरी आपको पाँच हज़ार से लेकर के बीस हज़ार तक बेसिक सैलरी है। बाकी भत्ते वत्ते मिलाकर हम फुल Notification में इसकी पूरी डिटेल जानेंगे कि कितनी आपको सैलरी इसमें दी जाएगी दोस्तों। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो एजुकेशन आपकी देखो मिनिमम दसवीं पास होनी चाहिए। अगर आप दसवीं पास है तो एमटीएस में आप अप्लाई कर पाएंगे दोस्तों। आगे अगर आप इनकम टैक्स में और मल्टी जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में अगर जाने चा, जाना चाहते हो तो उसमें आपको जो है ग्रेजुएट होना चाहिए दोस्तों। How to apply income tax भर्ती, तो देखो दोस्तों अगर आपको अप्लाई नहीं करना आता है तो यहाँ पर फुल डिटेल दी गई है। और अप्लाई देखो वो हम Notification में जानेंगे, लेकिन अप्लाई आपको 18 अप्रैल से पहले पहले इसको करना होगा। यहाँ पर शॉर्ट डिटेल ही दी गई है, बाकी फुल डिटेल हम Notification में आपको बताने वाला हूँ। आगे देखिए यहाँ पर जो आपको जो है कैंडिडेट की फोटोग्राफ चाहिए पर और कैंडिडेट्स के सिग्नेचर आपको चाहिए अप्लाई करने के लिए दोस्तों, फोटोग्राफ और सिग्नेचर चाहिए। आगे जो आपका सिलेक्शन है वो यहाँ पर किसी भी कोई एग्जाम नहीं लगेगी आपकी, ओनली फॉर स्किल टेस्ट और इंटरव्यू के आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन किया जाएगा मेरे भाइयों। ठीक है, तो आपके पास में सुनहरा मौका है Sarkari Naukri पाने का दोस्तों। अगर यहाँ से आपको फुल Notification चाहिए तो यहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हो। अप्लाई अगर ऑनलाइन माध्यम से होता तो हम यहाँ से इसको अप्लाई कर लेते दोस्तों। अब आगे इसकी फुल Notification में आपको इसकी फुल डिटेल और देखने को मिलेगी, क्या कुछ छूट आपको इसमें दी जाएगी वो हम फुल Notification में जानेंगे दोस्तों। तो आइए हम फुल Notification को डाउनलोड करते हैं और उस पर हम देखते हैं दोस्तों। फुल Notification के डाउनलोड करने के लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए, वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों हम पहुंच गए इसके फुल Notification में। देखिए ये हम फुल Notification डाउनलोड कर लिया है। यहाँ से आप देख सकते हो ये एक मार्च 2022 को जारी किया गया है Notification दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें सब्जेक्ट आपके जो इनकम टैक्स है, इंस्पेक्टर और टैक्स असिस्टेंट और मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए जो वैकेंसीज हैं उसके डिटेल्स यहाँ पर दी हुई है दोस्तों। इसकी ये भर्ती होने वाली है। आगे Notification में अगर हम बात करें तो देखिए सैलरी की बात करें दोस्तों तो सैलरी के अंदर आप देखिए इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की सैलरी आपको लेवल सेवन के थ्रू आपको सैलरी जो है छियालीस सौ ग्रेड पे के आधार पर नौ हज़ार तीन सौ से लेकर के तीन सॉरी चौंतीस हज़ार आठ सौ तक दी जाएगी। ये आपकी बेसिक बेसिक सैलरी है। आगे भत्ते वत्ते सब मिलाकर इसमें और ऐड हो जाएंगे दोस्तों। आगे हम टैक्स असिस्टेंट की बात करें तो इसमें लेवल सेवन के सॉरी लेवल फोर के आधार पर ही इसको जो सैलरी है वो चौबीस सौ ग्रेड पे के आधार पर पाँच हज़ार दो सौ से लेकर के बीस हज़ार दो सौ तक दी जाएगी दोस्तों। आगे तीन नंबर पॉइंट में हम मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस के जो सैलरी देखें तो देखो 1800 ग्रेड पे के आधार पर इसको सैलरी 5200 से लेकर के 20200 के बीच में मिलने वाली है। ये आपकी स्टार्टिंग सैलरी है दोस्तों। आगे सैलरी में समय के साथ में वृद्धि होती रहेगी मेरे भाइयों। आगे इस वैकेंसी की बात करें तो देखिए इसमें एज लिमिट आपकी जो है वो देखिए इसमें आपकी फाइव ईयर की छूट दी गई है आपको। अगर आप एस सी एस टी में हैं तो आपको दस ईयर की छूट दी जाएगी। बाकी अगर आप जनरल और ओबीसी में हैं तो आपको पाँच साल की इसमें छूट दी गई है मेरे भाइयों। आगे इसकी अगर बात करें तो देखिए यहाँ से कुछ इसको जो फॉर्म की अप्लाई की लास्ट डेट है वो आपको 18 अप्रैल दी हुई है। इससे पहले पहले आप इसको अप्लाई कर लीजिएगा दोस्तों। अगर आप स्पोर्ट्स कैटेगरी स्पोर्ट्स कैटेगरी के अंदर हैं तो यहाँ से आपको इसको रीड करना चाहिए, यह आपके लिए कुछ फ़ायदेमंद है दोस्तों। आगे इसमें चार नंबर पॉइंट देखिए, सिलेक्शन ऑफ the candidates, आपका सिलेक्शन किस आधार पर होगा ये डिटेल यहाँ पर आपको दी हुई है, इसको आप रीड कर सकते हो दोस्तों। बाकी आपका जो सिलेक्शन है वो आप स्किल और इंटरव्यू के आधार पर जो आपका सिलेक्शन किया जाएगा मेरे भाइयों। नो कोई एग्जाम आपकी इसमें नहीं होगी, कोई एग्जाम नहीं होगी दोस्तों, ओनली स्किल और इंटरव्यू के आधार पर आपका सिलेक्शन इसमें होगा मेरे भाइयों। तो ये निश्चित रहिए आपके लिए कुछ सुनहरा मौका है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ज्वाइन करने का। पाँच नंबर पोस्ट है, यहाँ पर देखिए आप यहाँ से आप स्पोर्ट्स कैटेगरी के अंदर है कि आप अगर आपने जो नेशनल या फिर स्टेट लेवल का कोई भी स्पोर्ट्स खेला है तो ये आपके लिए, इसमें आप अपनी डिटेल यहाँ पर देख सकते हो, आपके लिए कुछ विशेष तौर से यहाँ पर दिया गया है। छः नंबर पॉइंट में देखिए how to apply, आप अप्लाई किस तरीके से कर सकते हो। आपको अप्लाई देखो अठारह अप्रैल से पहले पहले शाम छः बजे तक करना होगा। किस तरीके से करना है, आपको इस एड्रेस पर भेजना है। देखो ऑफलाइन माध्यम से आपको भेजना है और इस एड्रेस पर आपको जो अप, अपना फॉर्म भर के वो इस एड्रेस पर आपको पहुंचाना है। अब फॉर्म कैसे भरना वो मैं आपको आगे डिटेल में बताने वाला हूं दोस्तों। ये कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स हैं, इनको आप रीड कर लीजिएगा दोस्तों फॉर्म अप्लाई करने के हिसाब से। यहाँ पर देखिए आप, ये आपका फॉर्म आ गया है। अब फॉर्म आपको किस तरीके से भरना है, इसमें आपको अपने पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगानी है और फोटो पर जो है आपका सिग्नेचर होना चाहिए। सिग्नेचर के सहित आपको फ़ोटो लगानी है। फ़ोटो आपकी रंगीन होनी चाहिए और लास्ट छः महीने से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए। यहाँ से आप देखेंगे, यहाँ से अगर आप इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की पोस्ट कर रहे हैं तो इसमें राइट का चिन्ह लगाइए। अगर <clears throat> टैक्स असिस्टेंट का पोस्ट कर रहे हैं तो यहाँ से राइट का चिन्ह लगाइए और आप मल्टीटास्क स्टाफ में जाना चाहते हैं तो यहाँ से आप राइट का चिन्ह लगाइए दोस्तों।
आगे देखिए इसके अंदर आपको क्या क्या भरना है। इसके अंदर देखिए आपका फुल नेम, जैसे आपका नाम कन्हैया कन्हैया लाल और लास्ट नेम आप कुमावत या फिर जो भी है आप आप अप्लाई कर सकते हो। फर्स्ट नेम, ला, मिडिल नेम और लास्ट नेम इस आधार पर आपको करना है दोस्तों। आगे आप फादर्स नेम, फादर्स नेम आप यहाँ पर अप्लाई कर लीजिएगा। इधर आपका जनरल मेल या फीमेल, अगर आप जो भी है मेल या फीमेल आप अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ से आप अपने पुट कर लीजिएगा, फेल या अगर मेल है तो मेल भर लीजिए, फीमेल है तो फीमेल फीमेल भर लीजिए। आगे जो परमानेंट जो एड्रेस है आपका वो यहाँ पर आप भर लीजिएगा। इधर जो है आपका जो आप प्रेजेंट में कहाँ रह रहे हैं वो एड्रेस अगर आप भरना चाहते हैं तो यहाँ पर वो भर लीजिए। आगे आपको डेट ऑफ बर्थ आपकी जन्म दिनांक यहाँ पर भरनी है। एज यहाँ पर आपकी जो 18 मार्च से पहले पहले 18 की हो जानी चाहिए, कितनी एज आपकी हो चुकी है वो यहाँ पर आपको भरना है, ठीक है। आगे आपका एक आइडेंटिटी प्रूफ आपको यहाँ पर जैसे आधार कार्ड है उसका नंबर यहाँ पर आप लिख लीजिएगा दोस्तों। आगे देखिए यहाँ से आप और भी जो आपके पास में जो क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पर आप भर सकते हो दोस्तों। आप किस कैटेगरी में आते हो, जनरल, ओबीसी, एसटी, वो यहाँ पर आप भर लीजिए दोस्तों। आगे अगर आप स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स के अंदर गए हुए हो तो यहाँ से भी आप अपना जो सर्टिफिकेट है उसकी डिटेल यहाँ पर भर सकते हो। और यहाँ पर जो भी आपके पास में और डिटेल्स है यहाँ पर आप रीड करके इसको भर लीजिएगा दोस्तों। आगे इसमें अगर बात करूँ तो इसको आप भर लीजिएगा अपने हिसाब से, इन सभी को रीड करके। और आगे यहाँ से आप देखो इसमें अपना मोबाइल नंबर लगाना मत भूलना और यहाँ से अपनी एक ईमेल आईडी ज़रूर लगा देना दोस्तों। आगे लास्ट में आपको क्या करना है, अपने सिग्नेचर यहाँ पर लिखना है और यहाँ से डेट और प्लेस लगाकर आपको ऊपर जो मैंने एड्रेस आपको बताया था how to apply, apply के पॉइंट में उस एड्रेस पर आपको इसको सेंड करना है दोस्तों। दोस्तों <clears throat> अगर इस वैकेंसी से डिटेल और भी अगर आपको कुछ डिटेल चाहिए, कुछ समझ में नहीं आया तो मुझे नीचे कमेंट करके आप बता दीजिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको अप्लाई करके पूरा बताऊं, पूरा एक नया वीडियो बनाऊं, तो मैं इस वीडियो का एम 500 लाइक का रखता हूं। अगर 500 लाइक आप कंप्लीट कर देते हो तो मैं आपको जो है पूरा इसको अप्लाई करके एक नया वीडियो बनाकर आपको दे दूंगा दोस्तों। दोस्तों बढ़ते हुए संबंधित रेगुलर अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली खबर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।